घूंघट वाली दर्जी बहू की मॉडल नंद। जी हाँ, मैंने सुना है आपकी बेटी सिलाई भी करनी जानती है और बेहद संस्कारी है। जी हाँ, मेरी बच्ची कभी कहीं से शिकायत नहीं आई और कपड़े तो वो ऐसे सिलती है कि सभी उसके हाथ के सिले कपड़ों के दीवाने हैं। पता है, मेरी Shweta बड़ी छोटी सी थी जब उसने पहली बार अपनी ड्रेस सिली थी और बस तभी से उसने सिलाई करना शुरू कर दिया। कभी अपने जेब खर्च के पैसे मेरी बेटी ने हमसे नहीं मांगे। अच्छी बात है, अब लेकर भी आ जाइए अपनी बेटी को। जी ज़रूर, मैं बुलाती हूँ। Shweta, Shweta बेटा आ जाओ। जी माँ आई। ऐसे बोलकर Shweta सभी के सामने आई। Shweta ने उस वक्त कुर्ती के साथ पैजामा पहना हुआ था और वो बड़े संस्कारी तरीके से तैयार थी। उसे देखते ही ज्वाला का मन खुश हो गया, लेकिन वहीं ज्वाला के बराबर में बैठी हुई उसकी बेटी Saranya का मुंह बन गया। आओ बेटा, नमस्ते। नमस्ते। हाँ माँ, आप इस लड़की को मेरे भैया की बीवी बनाओगी? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं, इसमें क्या खराबी है? और इस मैटर में तुझे बोलने की जरूरत नहीं है। तो क्या आपको मेरी बेटी पसंद आई? जी जी, बहुत ज्यादा। आपकी बेटी के जैसी लड़की को ही मैं ढूंढ रही थी। मुझे Shweta बहुत पसंद है, तो मेरी तरफ से तो हाँ है। माँ, ज्वाला Shweta को पसंद करके आ गई, लेकिन Saranya को अपनी होने वाली भाभी एक आंख भी अच्छी नहीं लगी थी। Saranya बेहद मॉडर्न थी और Shweta बिल्कुल सीधी सादी, जिसकी वजह से Saranya को Shweta में कोई इंटरेस्ट नहीं था। लेकिन अब तो रिश्ता पक्का हो चुका था। देखते ही देखते दिन बीत गए और Shweta की शादी का दिन भी आ गया। सभी शादी में खूब जमकर तैयार हुए। मॉडल ननद ने सबसे अलग बॉडीकॉन गाउन पहना जो कि स्लीवलेस था। हाँ, सभी यही बोरिंग लहंगा चोली ही पहनते हैं। यहाँ इस फंक्शन में सबसे ज्यादा मॉडर्न तो मैं ही लग रही हूँ। ना जाने ये क्या पहन आई है, सभी लोग देख रहे हैं, मुझे कितनी शर्म आ रही है। माँ, आपकी बेटी ब्यूटीफुल लग रही है, इसीलिए सभी देख रहे हैं, तो आप रिलैक्स रहिए। ब्यूटीफुल? Saranya ऐसे बोलते हुए चली गई। वो पार्टी में सबसे ज्यादा अजीब और मॉडर्न देखकर बहुत ज्यादा खुश थी। कुछ ही देर में शादी की सभी रस्में भी हो गईं और Saranya ज्वाला की बहू बनकर अपने ससुराल आ गई। ससुराल में ज्वाला अपनी बहू की मेहमानों के सामने तारीफ करने लगी। वाह ज्वाला, तू तो बड़ी ही कलाकार बहू लेकर आई है। जानती है इसके हाथों के कपड़े बड़े मशहूर हैं। हाँ सही कहा, मेरी बहू है ही काबिले तारीफ। हाँ, बस अंदर से ही कलाकार है, ऊपर से तो ओल्ड फैशन ही है। Saranya, कितनी बार बताया है कि बड़ों की बातों में मत बोला कर, जा अपने कमरे में जा। Saranya मन ही मन अपनी भाभी से जल रही थी, क्योंकि उसे अपने ही जैसी मॉडर्न भाभी चाहिए थी और इसीलिए उसने मेहमानों के सामने Shweta की बुराई भी की थी। ऐसे ही सिलसिला जारी था। जब भी Saranya को मौका मिलता वो दिल भरकर अपनी भाभी की बुराई करती थी, जैसे उसके बनाए खाने में कमी निकालना या उसके किए हुए कामों को बुरा भला बोलना वगैरह वगैरह। फिर चाहे Shweta उसके सामने ही हो। और ऐसे ही चलते हुए लगभग एक हफ्ता बीत चुका था।
अरे नहीं, देख बहू, मैंने तेरे टेबल पे ये वाटर कूलर रख दिया था तो ये टेबल ही टूट गया। कोई नहीं माँ, जब लाएंगे बेकार क्वालिटी का दहेज तो यही होगा। Saranya! ज्वाला ने आंखों ही आंखों में Saranya को डांट दिया, लेकिन वो अपनी जलन के आगे मजबूर होकर कुछ ना कुछ Shweta के बारे में बोलती जरूर थी। ऐसे ही एक दिन ज्वाला ने Shweta को अपना ब्लाउज सिलने को कहा। देख बहू, तूने अभी तक दुनिया के कपड़े सिले हैं, आज तू मेरा ब्लाउज सिल कर दे। जी माँ जी। माँ, इस घूंघट वाले भूत से क्यों सिलवा रही हो? मुझे यकीन है ये कोई गड़बड़ जरूर करेंगी। चुप कर, मुझे यकीन है मेरी बहू बहुत अच्छे से सिलेगी। ज्वाला ने फिर से Saranya को चुप कर दिया। Shweta हमेशा घूंघट में रहती थी, जिसकी वजह से मॉडर्न ननद बहुत ज्यादा उससे जलती थी और इसी जलन में Saranya ने Shweta के हाथों से अपनी माँ का सिला हुआ ब्लाउज भी काट दिया। भाभी जी, बहुत अंधा यकीन है ना मेरी माँ को आपके ऊपर, आज मैं उसी यकीन को तोड़ूंगी। Saranya ने पूरा ब्लाउज काट डाला और जब ज्वाला ने उसे देखा तो उसने Shweta को बहुत डांटा। बहू, वैसे तो तू सभी के बहुत अच्छे से कपड़े सिलती है, लेकिन तुझे आज क्या हुआ? माँ जी, मैंने तो। माँ, जब बावन गज का घूंघट मुंह के आगे ही लटका रहेगा तो यही होगा। अब हो गया संस्कारों के चक्कर में नुकसान। Saranya खुद अपनी माँ का ब्लाउज काट कर सारा इल्जाम Shweta पर थोप रही थी और साथ में वो आग में घी डालने का काम भी कर रही थी। ऐसे ही सिलसिला जारी था। दोनों ननद भाभी की नोक झोंक ही चलती रहती थी, लेकिन फर्क सिर्फ इतना था कि कभी Shweta Saranya को कुछ नहीं बोलती थी। ऐसे ही एक दिन Shweta के पास उसी के मोहल्ले की एक लड़की आई। Shweta भाभी, मैं आपके पास अपनी शादी का लहंगा सिलवाने आई हूँ। मैं जानती हूँ कि आप इसे बहुत अच्छा सिलोगी। हाँ क्यों नहीं, मुझे खुशी होगी। क्या मोना, तू भी यहाँ आई है? इससे तो अच्छा होता कि तू किसी अच्छे टेलर के पास चली जाती। ये तेरा शादी का जोड़ा नहीं सिल पाएंगी, इनसे पहले अपना घूंघट ही संभालना आ जाए। चुप कर Saranya, तू पहले खुद को संभाल, फिर मुझे नसीहत करना। मैं जानती हूँ कि भाभी मेरा जोड़ा बहुत ही अच्छा सिलेंगी और मैं तो Shweta भाभी से ही तैयार भी होने आऊंगी। मोना ने ऐसे बोलकर बात को खत्म कर दिया, लेकिन Saranya को उसकी बात बहुत ज्यादा चुभ गई थी। इसकी ये मजाल कि ये मुझे उस बोरिंग बहन जी के आगे नीचा दिखाए। अब तू देखना मोना कि मैं क्या करूंगी। Saranya ने मन ही मन प्लान बनाया। फिर क्या था, मोना की अगले चार दिनों के अंदर शादी थी। Shweta ने जल्दी जल्दी से उसे लहंगा चोली सिला, लेकिन Saranya ने मौका मिलते ही साइडों से उसकी सिलाइयों को उधेड़ दिया और लहंगा भी काट डाला। जब मोना अपनी शादी के दिन Shweta से तैयार होने के लिए आई तो अपनी शादी का जोड़ा ऐसा कटा फटा हुआ पाकर वो रोने लगी। <laughs> Saranya ने सही कहा था, मुझे आपसे लहंगा सिलवाना ही नहीं चाहिए था। शांत हो जाइए मोना, मैंने तो सब कुछ अच्छे से किया था, मेरा यकीन कीजिए। न जाने ये कैसे। मोना बेटी, तू रो मत, अब जब हमसे ये गलती हुई है तो हम ही इसकी भरपाई भी करेंगे। ये ले, मैं तेरी शादी के लिए दूसरा जोड़ा लेकर आई हूँ बेटा, इसे पहन ले। और Shweta बहू, मोना को इस तरह तैयार करना कि सभी की नजर ठहरे कि ये परी कहाँ से आई है। जी माँ। Shweta ने मोना को तैयार किया। उसने उसे बहुत ज्यादा अच्छे से तैयार किया था, जिसकी वजह से मोना अपने लहंगे के बारे में भूल गई और खुशी खुशी वहां से चली गई। लेकिन अब बारी थी Saranya की। ज्वाला ने Saranya को अपने पास बुलाया।
क्या है, क्यों बुलाया है? इसलिए बुलाया है, कुछ याद आया? माँ, आवाज नीचे रख, मैं तेरी माँ हूँ, समझ आया? और अपनी ही भाभी से तू जलन में इतनी गिर गई कि उस बेचारी बेकसूर बच्ची के शादी के दिन का लहंगा ही तूने खराब कर डाला। मुझे तो शर्म आ रही है तुझे अपनी बेटी भी बुलाते हुए। जा दफा हो जा मेरे घर से, मेरे घर में तेरे जैसी लड़कियों की कोई जगह नहीं है। माँ, माँ जानी दो ना, माना कि ननद जी ने गलती की, लेकिन उसकी आप इन्हें इतनी बड़ी सजा मत दो। ये जमाना बहुत खराब है और ऐसे में ननद जी कहाँ जाएंगी, आप इन्हें माफ कर दो। ऐसा तू बोल रही है बहू, जिसके पीछे ये हाथ धोकर पड़ी हुई है। कोई बात नहीं माँ जी, जलन ऐसी चीज है जो अगर एक बार पैदा हो जाए तो इंसान उसे अपने हिसाब से नहीं, जलन इंसान को अपने हिसाब से चलाती है। इसमें ननद जी की भी गलती नहीं है, तो आप इन्हें माफ कर दीजिए। देख आंखें खोल खोल कर देख, ये तेरी वही भाभी है जिसको तूने नीचा दिखाने का एक मौका नहीं छोड़ा। आज यही तुझे घर में रोकने के लिए मुझे समझा रही है। बेटा, सभी का पहनावा अलग अलग होता है, लेकिन इंसान किसी के दिल में अपनी अच्छी या बुरी जगह अपनी हरकतों से बनाता है। तो हमें कभी भी इंसान का पहनावा नहीं, उसका दिल देखना चाहिए। कुछ समझ आया? अपनी भाभी का बड़प्पन और साफ दिल देखकर Saranya को अपने ऊपर बेहद शर्मिंदगी महसूस हुई। अब तो उसका मुंह अपनी भाभी से माफी मांगने का भी नहीं था, लेकिन आज के बाद से फिर कभी Saranya ने ऐसी हरकत नहीं की जिससे कि उसकी भाभी को बुरा लगता। इस घटना के बाद से Saranya बदल गई और अपनी भाभी का साथ देने लगी। Shweta ने Saranya को नए नए कपड़े भी सिल कर दिए और अब दोनों ननद भाभी मिलजुल कर रहती थी।